अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ACCA ने FBT के टॉपिक में कुछ चेंजेस किए हैं, तो मैंने सोचा कि बैड न्यूज़ तो कोई भी नहीं है और छोटी सी गुड न्यूज़ आपके साथ शेयर कर ली जाए। तो आए ज़रा देखते हैं कि टॉपिक्स में हमारे पूरे कोर्स में क्या-क्या चेंजेस आए। <clears throat> सो, सबसे पहले तो हमारे ये जो चेंजेस एप्लीकेबल होंगे वो कौन सी डेट से होंगे ये नोटिस कर लेना चाहिए हमें। 18 सितंबर 2023 और उससे ऑनवर्ड्स जो एग्ज़ाम्स होंगे उसमें ये नया सिलेबस जो है वो एप्लीकेबल होगा, और 18 सितंबर 2023 से पहले के जो एग्ज़ाम्स हैं उसमें पुराना सिलेबस एप्लीकेबल होगा। सो, uh, जैसा कि मैं कह रहा था बैड न्यूज़ तो कोई भी नहीं है। इसका मतलब ये है कि नए टॉपिक्स नहीं ऐड किए गए हैं आपके सिलेबस में, लेकिन कुछ पुराने ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको आपके सिलेबस से रिमूव किया जा रहा है। सो चैप्टर वाइज हम ज़रा इस चीज़ को देखते हैं कि कौन-कौन से चैप्टर से कौन-कौन से टॉपिक्स जो हैं वो रिमूव हुए हैं। तो मेरा जो चैप्टर अरेंजमेंट है, सबसे पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं कि वो कैप्लान का नहीं है बल्कि बीपीपी स्टडी टेक्स्ट का अरेंजमेंट है। तो अगर आप यहाँ पर देख रहे हो चैप्टर टू, तो it means BPP study text का chapter two. So BPP study text chapter two में हम लोग बिजनेस एनवायरनमेंट कवर कर रहे होते हैं, पेस्टल फैक्टर्स कवर करवाए जा रहे होते हैं उसमें। सो, उसमें जो लीगल फैक्टर्स हैं उसमें से काफ़ी सारा एरिया जो है वो कट डाउन किया गया है, तो मेरे साथ इसको नोट कीजिएगा। सबसे पहले तो एम्प्लॉयमेंट लॉ का जितना पोर्शन है लीगल फैक्टर्स से, जिसमें एम्प्लॉय का dismissal, unfair dismissal, wrongful dismissal, redundancy, और इसी के साथ एम्प्लॉयमेंट से ही रिलेटेड हेल्थ एंड सेफ्टी का जो लॉ है वो रिमूव कर दिया गया है। इसी के साथ फिर चैप्टर टू में ही लीगल फैक्टर्स में कॉन्ट्रैक्ट लॉ का एक छोटा सा फ्लेवर आप लोगों को चखवाया हुआ है, तो वो भी अब रिमूव कर दिया गया है, क्योंकि ये सारे लॉज जो हैं वो आप इंशाल्लाह अपने लॉ के पेपर में जो है वो आके कवर कर रहे होते हैं। सो कॉन्ट्रैक्ट लॉ के एरिया को कंज्यूमर प्रोटेक्शन बोला जाता है, तो वो भी यहाँ से ख़त्म हो गया। मूविंग ऑन फर्दर, चैप्टर फोर में कुछ चेंजेस हैं तो वो हम नोट करते हैं। चैप्टर फोर माइक्रो इकोनॉमिक्स का चैप्टर है। सो, इसमें सबसे पहले तो डिमांड और सप्लाई का एनालिसिस और उसके मार्केट ग्राफ्स जो हैं वो ख़त्म किए गए। साथ में फिर एक छोटा सा टॉपिक आता है प्राइस रेगुलेशन का, जिसमें गवर्नमेंट मिनिमम और मैक्सिमम प्राइसेस जो सेट करती है वो एरिया अब जो है वो एग्जामिनेबल नहीं है। साथ में एक और एरिया पहले हुआ करता था छोटा सा, that is restrictive practices, so वो एरिया भी जो है वो अब चैप्टर फोर से एग्जामिनेबल नहीं होगा।
उसके बाद फिर हमारे पास चैप्टर फाइव है जो रिलेट करता है business organisation structure and strategy से, तो उसमें माइनर से चेंजेस हैं। हेनरी मिंट्सबर्ग का एक बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल है जिसमें वो डिस्कस कर रहा होता है strategic apex, middle line, operating code, techno structure और सपोर्ट स्टाफ, तो वो एरिया अब एग्जामिनेबल नहीं होगा, लेकिन हेनरी मिंट्सबर्ग के कुछ अदर स्ट्रक्चर्स हैं जो स्टिल एग्जामिनेबल हैं। चैप्टर सिक्स सेवन में कोई चेंज नहीं है। वर्ब्स बहरहाल जो है वो ACCA ने चेंज किए हुए, तो उसमें कुछ रिमूवल नहीं है, तो इसलिए हम उसको डिस्कस नहीं कर रहे। चैप्टर एट में फिर हमें छोटा सा चेंज नज़र आता है और वो ये कि मैनुअल अकाउंटिंग सिस्टम्स और कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग सिस्टम के जो कंपैरिजन दिया हुआ था, बेनिफिट्स और डिसएडवांटेजेस वगैरह, तो वो अब ऑब्सोलीट हो गए हैं, निकाल दिए गए हैं आपके कोर्स से। उसकी वजह ये है कि अब मैनुअल तो तकरीबन कहीं भी यूज़ नहीं हो रहा होता, छोटी सी दुकान की भी अगर आप बात कर लें तो वहाँ पर <clears throat> computerised accounting system ही चल रहे होते हैं। So benefits and limitation of manual and automated financial systems <clears throat> अब रिमूव कर दिया गया है। फिर अगर हम चैप्टर नाइन की तरफ चलें तो आपका चैप्टर नाइन बीपीपी की स्टडी टेक्स्ट के लिहाज से कंट्रोल, सिक्योरिटी और ऑडिट का एरिया है। सो, इसमें काफ़ी चेंजेस हमें नज़र आ रहे हैं। सबसे पहले तो functions of internal auditor and external auditor को ख़त्म किया गया। उसके बाद फिर differences of internal and external audit का ऑडिटर का एक छोटा सा टेबल बना हुआ है आपकी बीपीपी स्टडी टेक्स्ट में, वो भी अब एग्जामिनेबल नहीं है। उसके अलावा controls relating to handling client money, इस तरह से controls for information systems and procedures, controls for information systems जिसमें बड़ा एरिया रिमूव किया जा रहा है, security controls, integrity controls, contingency controls, ये सारा का सारा एरिया रिमूव किया जा रहा है। इसी के साथ फिर चैप्टर टेन जो कि fraud, identifying and preventing fraud का चैप्टर है, इसमें बहुत ही माइनर सा चेंज है। मनी लॉन्ड्रिंग का जो चैप्टर के एंड में एरिया डिस्कस हो रहा होता है उसमें से रेलेवेंट अथॉरिटीज़ का पहले हमें नाम याद रखना होता था कि एक सीरियस ऑर्गेनाइज क्राइम एजेंसी है, F S A financial service agency है, F C A financial conduct authority है। तो जिन एजेंसीज़ को हम मनी लॉन्ड्रिंग रिपोर्ट करते हैं उन एजेंसीज अथॉरिटीज़ के नाम अब याद रखने की हमें ज़रूरत नहीं है। So moving on further, chapter eleven में भी कुछ बड़े चेंजेस हैं। सबसे पहले तो एल्टन मेयो की एक थ्योरी है जिसको हॉथॉर्न स्टडीज़ कहते हैं हम, तो वो अब ऑब्सोलीटेड एरिया है, वो एग्जामिनेबल नहीं है। इसी तरह से लीडरशिप की ट्रेट थ्योरीज, बहुत ही छोटा सा एरिया था जो पहले दिया गया था, अब वो भी एग्जामिनेबल नहीं है। और साथ में रोनाल्ड हीफ्ट्स की डिस्पर्स्ड लीडरशिप की एक थ्योरी है, वो भी अब इस चैप्टर में एग्जामिनेबल नहीं होगी।
चैप्टर ट्वेल्व की बात करें तो वो पूरा का पूरा chapter that is recruitment and selection, ये चैप्टर ख़त्म कर दिया गया है अब आपके कोर्स से। फिर चैप्टर थर्टीन की बात करें तो it was diversity and equal opportunities, तो ये चैप्टर भी पूरा का पूरा ख़त्म कर दिया गया आपके कोर्स से। उसके बाद फिर हम चैप्टर फोर्टीन की तरफ चलें तो this relates with individuals, groups and teams, और इस चैप्टर में एक थ्योरी कट डाउन की जा रही है, रेकमेंड मॉर्गन की पीपल टीम कंट्रीब्यूशन के नाम से एक थ्योरी है, वो यहाँ से रिमूव की जा रही है। फिर चैप्टर 15 की बारी आती है। चैप्टर 15 आपका मोटिवेटिंग इंडिविजुअल्स का चैप्टर है। इसमें से एक प्रोसेस थ्योरी एक ही थी विक्टर व्रूम की, वो प्रोसेस थ्योरी यहाँ से अब रिमूव कर दी गई है। साथ में इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक रिवॉर्ड्स का छोटा सा डिस्कशन था, वो भी अब रेलेवेंट नहीं है। उसके बाद अगर हम चैप्टर 16 की बात करें तो चैप्टर 16 से that is training and development का चैप्टर, उस चैप्टर से ट्रेनिंग मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का एक छोटा सा एरिया है वो रिमूव किया गया। Then chapter 17 की बारी आती है। Chapter 17 is performance appraisal. तो सबसे पहले तो एक हेडिंग आपको मिलेगी that is need for formal appraisal, ये पूरी की पूरी हेडिंग रिमूव कर दी गई है आपके कोर्स से। और उसके बाद फिर एक अप्रेजल प्रोसेस, उसकी बाकायदा आपको डायग्राम भी नज़र आएगी अपने बीपीपी की स्टडी टेक्स्ट में, तो वो पूरा टॉपिक भी अप्रेजल प्रोसेस का रिमूव कर दिया गया। uh, उसके बाद फिर हमारे पास चैप्टर 18 है, that is personal effectiveness and communication. तो पर्सनल इफेक्टिवनेस से तो कोई ख़ास एरिया रिमूव नहीं किया गया, लेकिन जो कम्युनिकेशन है चैप्टर के उस सेक्शन से कुछ रिमूवल्स हैं। सो सबसे पहले तो कम्युनिकेशन मॉडल या जो कम्युनिकेशन प्रोसेस कहलाता है, sender, message, receiver, feedback, noise, ये सारे के सारे टॉपिक्स सब एग्जामिनेबल नहीं है। साथ में फॉर्मल और इनफॉर्मल कम्युनिकेशन और उसकी significance in the work place, पूरा का पूरा topic, benefits, limitations, formal organ communication के ways, horizontal communication, vertical communication, diagonal, और फिर कम्युनिकेशन के patterns, circle network, Y network, wheel network, ये सारे के सारे टॉपिक्स इस uh, क्या कहते हैं एरिया में डिस्कस होते हैं, तो ये अब एग्जामिनेबल नहीं होंगे। तो ये तो थी गुड न्यूज़ उन लोगों के लिए जो सिर्फ पेपर क्लियर करना चाह रहे होते हैं। लेकिन अगर मैं जो है वो टेक्निकली इस चीज़ की बात करूं कि आपका कोर्स में से कुछ ऐसा एरिया भी रिमूव किया गया है एज अ प्रोफेशनल, मेरे ख्याल से एज अ प्रोफेशनल मेरे ख्याल से वो एरिया है आपका रिक्रूटमेंट सिलेक्शन का चैप्टर और डाइवर्सिटी और इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ का। तो इसमें कुछ ऐसी भी बातें हैं जो प्रोफेशनल बनने के लिए स्टूडेंट को पता होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल, एक तो कुछ अच्छी टिप्स इसमें इंटरव्यूइंग के हवाले से दी गई हैं, तो उसमें हम टीचर्स भी काफ़ी चीज़ें डिस्कस करते हैं, स्टूडेंट्स के साथ इंटरव्यू की टिप्स वगैरह भी देते हैं। तो अनफॉर्चुनेटली वो एरिया जो है वो फिर अब आपके कोर्स से क्योंकि रिमूव हो रहा है, तो वो ये सारा का सारा डिस्कशन हम कोशिश तो करते हैं टीचर्स के क्लास में जो है वो किसी ना किसी तरह से इस चीज़ को डिस्कस करें और हम कंटिन्यू भी करेंगे, लेकिन पेपर के लिहाज से ये एरिया पे एग्जामिनेबल नहीं होगा। So that was all. Best of luck for your exams. Thank you. अल्लाह हाफ़िज़।